Hello friends, welcome to Examdrive. So आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं KIRKEE Cantonment Board, स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन जो भी होगा आप चेक कर लीजिएगा अगर गलत हो तो उसके रिक्रूटमेंट के बारे में। सो यहाँ पर देख सकते हैं रिक्रूटमेंट निकला हुआ है assistant engineer, junior engineer, draftsman, electrician and staff nurse के लिए। तो इसमें जो टेक्निकल उसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं असिस्टेंट इंजीनियर जो कि यहाँ पर आपको बोला गया है बीटेक बोला गया है। देन जूनियर इंजीनियर यहाँ पर आपको डिप्लोमा बोला गया है। देन ड्राफ्ट्समैन यहाँ पे आपको आईटीआई बोला गया है। इलेक्ट्रीशियन यहाँ पर भी आपको आईटीआई बोला गया है। परमानेंट जॉब है, यहाँ पे स्टाफ नर्स है, इसमें बीएससी नर्सिंग बोला गया है। कोई एक्सपीरियंस किसी में भी मांगा नहीं गया है। तो डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कैसे अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस होने वाला है, सारा कुछ के बारे में। सो, यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका इसका फुल Notification है। स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका असिस्टेंट इंजीनियर सिविल में यहाँ पर टोटल दो वैकेंसी है। एक वैकेंसी आपका यूआर में, एक ओबीसी में है। डिग्री बोला गया सिविल इंजीनियरिंग में होना चाहिए या फिर रूरल इंजीनियरिंग या फिर अर्बन एंड रूरल इंजीनियरिंग या फिर आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग और कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी में या फिर अर्बन प्लानिंग में। तो इन सब में से किसी एक में भी अगर आपने बीटेक कर रखा है तो आप असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के पोस्ट पर एलिजिबल हैं। अब यहाँ पर आपको देख सकते हैं डिज़ायर्ड क्वालिफिकेशन बगल में दिया गया है। मतलब इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन अलग से उसके साथ है तो आप यहाँ पे सबसे सूटेबल होंगे, आपको पहले प्रेफरेंस मिलेगा। बट ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। एसेंशियल में जो लिखा रहता है वही वैलिड होता है, बट अगर आपके पास डिज़ायर्ड में जो है वो भी है तो आपके चांसेस ज़्यादा होते हैं सिलेक्शन के। नेक्स्ट बात कर ले जूनियर इंजीनियर सिविल के बारे में। तो यहाँ पर टोटल तीन वैकेंसी, दो आपका यूआर में है, एक आपका ओबीसी में देख सकते हैं। तीन साल का आपको डिप्लोमा बोला गया सिविल में या फिर सिविल एंड रूरल इंजीनियरिंग में या फिर अर्बन एंड रूरल इंजीनियरिंग में या फिर आर्किटेक्चर में या फिर कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी में। उसके बाद बात कर ली यहाँ पर भी आपको सेम चीज़ बोला गया है, डिप्लोमा है तो एसेंशियल है, बट डिप्लोमा के बाद अगर आपके पास बीटेक है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। नेक्स्ट बात कर ली यहाँ पे ड्राफ्ट्समैन, तो ड्राफ्ट्समैन में देख सकते हैं यहाँ पर आपको ड्राफ्ट्समैन बोला गया है सिविल में होना चाहिए, आईटीआई कोर्स, तो अगर आपने कर रखा है तो आप यहाँ पे एलिजिबल है, एक पोस्ट है टोटल यहाँ पर। और अगर आपके यहाँ पर डिप्लोमा कोर्स है यहाँ पर अलग से तो आप यहाँ पे डिज़ायर्ड में रखा गया तो है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ जो एसेंशियल में लिखा गया है ड्राफ्ट्समैन सिविल आईटीआई होना चाहिए, तो ये आपके पास होना ज़रूरी है। नेक्स्ट बात कर ले इलेक्ट्रीशियन, तो इलेक्ट्रीशियन में दो पोस्ट है टोटल यहाँ पे, एक आपका यूआर में, एक आपका ओबीसी में। यहाँ पर भी आपको आईटीआई में इलेक्ट्रीशियन मांगा गया है। नेक्स्ट नीचे बात कर ले स्टाफ नर्स का, तो जिसका होगा चेक कर लीजिएगा, बीएससी नर्सिंग बोला गया है, जिसका होगा उसको रिकमेंड कर सकते हैं। दो पोस्ट है टोटल यहाँ पर, आठ पोस्ट है, दो आपका यूआर में है। उसके बाद बाद का तो एज लिमिट आपका थर्टी ईयर्स रखा गया जनरल वालों के लिए, बाद बाकी को रिलैक्सेशन मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा जिसका जैसा कैटेगरी होगा। तीन सौ रुपये आपका फ़ीस लगने वाला है। अब ये फ़ी है और आपको जो अप्लाई करने का प्रोसेस है दोनों में ही थोड़ा आपका ज़्यादा प्रोसेस टाइम लगने वाला है क्योंकि दोनों ही आपका ऑफलाइन है। तो फ़ी भी जो आपका ऑफलाइन है थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू पे करना होगा और आपका फॉर्म भी ऑफलाइन है जो कि आपको पोस्ट के थ्रू भेजना होगा। तो अगर आप एलिजिबल है, इंटरेस्टेड होंगे तो अप्लाई कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आपका टाइम लगने वाला है।
अप्लाई ऑफलाइन करना है तो अप्लाई ऑफलाइन करने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा सेल्फ अटेस्टेड करके, तो यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड मेंशन है, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, सेल्फ अटेस्टेड रहना चाहिए। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, दो सेल्फ एड्रेस्ड एनवेलप आपको देना है duly affixed with rupees thirty postal stamp. तो स्टैम्प जो आपका रहता है पोस्ट का, वो आपको थर्टी रुपये का लगा के दो अलग से एनवेलप उसके अंदर रखना है, ताकि जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तो उसी एनवेलप के थ्रू आएगा, और जब आपका रिटर्न होगा या फिर आपका ज्वाइनिंग लेटर वगैरह जो भी आएगा तो उसी एनवेलप के थ्रू आएगा। तो ये आपका क्राइटेरिया रहता है ऑफलाइन में, तो देख लीजिएगा। अब ये जो डॉक्यूमेंट्स बोला जा रहा है ये सब भी उसके अंदर आपको लगा के भेजना रहेगा सेल्फ अटेस्टेड, जिसमें इसमें करने बोला गया है। अब यहाँ पे बात कर ले आपका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे देख सकते हैं आपका मेरिट के बेस पे होगा, रिटर्न के बेस पे। रिटर्न आपका देख सकते हैं यहाँ पे सबका रिटर्न ही होगा, रिटर्न के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा, चाहे वो बीटेक का हो गया या फिर डिप्लोमा हो गया या फिर आईटीआई हो गया। अब नीचे आप स्क्रॉल करके आइएगा तो डिटेल syllabus दिया गया है, नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो नेगेटिव रहेगा। अब यहाँ डिटेल syllabus नीचे दिया गया है, आपका टेक्निकल कितना आएगा, नॉन टेक्निकल कितना आएगा, सारा कुछ मिला के आपको यहाँ पे 120 दिया गया है, 120 मिनट का। तो सिंपल सा बात यहाँ फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो रहने वाला है, जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया गया उस हिसाब से। तो चेक कर लीजिएगा, नीचे सारा कुछ दिया गया है और यहाँ पे भी डिटेल में बता दिया गया है। अब बात करें यहाँ पे अप्लाई का, तो अप्लाई भी एक यहाँ पे नीचे प्रोसेस एक बार और बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं documents required from the short listed candidates के नीचे में यहाँ पे आइएगा, how to apply offline for the post. तो आपको एक डॉक्यूमेंट दिया गया है, वो डाउनलोड करना है, फॉर्मेट उसको फिल करना है, उसके साथ साथ ये सारा इनक्लोज करके डॉक्यूमेंट सेल्फ रजिस्टर करके लगाना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ फॉर्म आपका क्या है। सो देख सकते हैं ये आपका Application Form है, इसको आपको अच्छे से फिल कर लेना है जो जो बोला गया है। देख सकते हैं यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगाना है वाइट बैकग्राउंड का, उसको भी सेल्फ अटेस्टेड रहना चाहिए। जैसे आप करते हैं साइन इसको पैन कार्ड आप लगाते समय, तो यहाँ पर आपको बाहर से साइन होकर अंदर तक जाना चाहिए। उसी तरह से आपको सिग्नेचर करना है और इसके बाद यहाँ पे डिटेल्स जो मांगा गया सारे डिटेल्स को आपको फिल कर लेना है और सेल्फ अटेस्टेड जितने डॉक्यूमेंट्स आपको लगा लेना है। और दो एनवेलप आपको थर्टी रुपीज़ के स्टैम्प के साथ अलग से भेजना है ब्लैंक, उसके अंदर जो सेल्फ एड्रेस आपका रहेगा यहाँ पे मेंशन किया गया है, वो चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर आप दे आइएगा तो ये दो दो सेल्फ एड्रेस आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है ये चीज़, तो ये चीज़ ज़रूर है, यहाँ पे आपको भेजना ज़रूरी है, तभी आपका एडमिट कार्ड आएगा। सो अब बात करें Official Website का, तो ये देख सकते हैं ये इसका Official Website है, हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल है। लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट भी मिल जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्मेट भी मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं ये आपका रिक्रूटमेंट का जो है और पहले का जो रिक्रूटमेंट वो भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका लास्ट डेट जो बोला गया है, लास्ट डेट यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह तारीख का दिया गया है, शाम के पाँच बजे तक फॉर्म पहुँच जाना चाहिए ऑफलाइन भी पेमेंट के साथ। तो पेमेंट का जो डिमांड ड्राफ्ट रसीद रहेगा वो भी आपको इसके साथ लगाना रहेगा। लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर आप एलिजिबल है तो अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।